प्रेंस वेल्कम बैक टो माई चैनल अंकिता कीचन्स आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी से रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइप करें शेयर करें और मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब करें चलिए फिर बना है स्ट सब्सक्राइब से भर पूरी नास्ता बहुत जादा टेस्टी बनता है इसे बनाने के लिए हमने यहां लिया है कटी हुई सब्सक्राइब और दो कप हमने यहां ले लिया है सूजी पूरी नास्ता बहुत टेस्टी बनता है तो आप एक बार इसे ट्राइ कर सकते हैं इसे ब यानी च्छान लें इसे, अच्छे से ने मिक्स करेंगे आप देख सकते इस में थोड़ी से और पानी की जरुएत है आप इसके जगा दही का यूज भी कर सकते हैं पर हम इहा डाल देंगे 2-3 चमच पानी पानी डालने के बाद इना अच्छे से मिक्स करेंगे अश्छी सेश्ट मिक्स करनें अश्चाल कि अधरीशियुकन को इसे जाला है इसमें डालेंगे पानी, बहुत जादा ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालें और अच्छे से मिक्स करें, और ऐसे ही करते हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप देखेंगे बहुत जादा इसे गाढ़ा नहीं करना और बहुत जादा पतला भी नहीं करना है, हमें तिरेचे थोड़ा सकंट बनाणी पाउडर दालना त्याया जानाफी छीली फ्लेक्स ठीकाच कमेश्च भूना जीरा पाउडर जीरा दालना अफनल आप चाहें टेसे स्किप कर सकते हैं एक चममेश माच अदरग और अदरग डालने साथ हम डालने के अपनी कटी हुई सब्ज यहां हम डालेंगे हरी मिर्ज, कद्दू कस्किया हुआ गाजर, प्याज, शारी सब्यों के इसमें हम डालेंगे, बहुत जादा टेस्टी बनता साथी बहुत हेल्दी होता है, आप इसे एक बर ट्राइ कर सकते हैं, अगर आपका अमन करता है कभी भी बनाने का तो आप इसे ज पानी एट करने के बाद आप इने अच्छे से मिक्स कर लें, इने अच्छे से मिक्स करने के बाद यहां डालेंगे इनो, हमने यहां ग्रीन वाले इनो का यूज किया आप चाहें तो जो ब्लू कलर का इनो आप उसका यूज भी कर सकते हैं, इने अच्छे से मिक्स करने के ब जुली प्टापटी से बना लेते हैं, बनाने के लिए हमने हाह पैन गरम करने के लिए, जू दालने के लिए वाह पैन ड़िये लिए, पे लिए लो गर समुपल ना तील डालने के बाद आद देंके लिए से एचा से ले 새 डाल कर लेए को धीने डाल जालने के बाद आप इने हलके हाथों से ऐसे करके फैला देंगे डालने के बाद हमने इस तरीके से फैला दिया है फ्लेब को स्लो कर दें और ढ़क के चार से पांच मिर्ट अपका लेंगे अब आप देंगे आपक लिए में वेनिक बाद kयारष आएधि पर्फेक्ट प्क चुका यह और इस साइट से फीर निकलने कि खाल और करते हों हम इने पप्लत जाएंगे और इस पारिके से पने功 saky करते अब इने प्लुएं परड़ेंगे इस साइड उंठे़ लकुर ऑसे त और आप देख सकते हैं पर्फेक्ट नास्ता बनके रेडियो गया फ्लेम को बंद कर देंगे हम इने एक बर्तन भी निकाल लेंगे अधर करने के लिए मैंस तरीके से सब्सक्राइब करें अगर आपको मेरे रेशीपी लगती है इसे एकî बस जरूर है और मेरे चानल को सब्सक्राइब करें अपने फैमल्यो और फ्रेंट के साथ जरूर शेयर करें अगर आपको भी मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें मेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ताकि आने वाली हर रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको असानी से मिल आप से एक ऐसी नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए आप सभी को बैबाए आप इसे गर्मा गरम जाय के साथ इंजवाय कर सकते हैं